तो दोस्तों एससीओ के मीटिंग को अटेंड करने के लिए Pakistan के फॉरेन मिनिस्टर bilawal bhutto भारत के दौरे पे आए हैं। और दोस्तों, इस दौरे के दरमियान ही भारत के foreign minister doctor s Jaishankar के तरफ से bilawal bhutto के सामने ही साफ साफ ये बता दिया गया है कि भारत क्रॉस बॉर्डर आतंकी गतिविधियों को नहीं सहेगा और पड़ोसी देशों की तरफ से जिन आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने का प्रयास किया जा रहा है, भारत उसका जवाब देगा। और दोस्तों, एससीओ के मीटिंग के कुछ दिन पहले ही जिस तरीके से Pakistan के आतंकियों के द्वारा इंडियन आर्मी के ट्रूप्स के ऊपर हमला किया गया, उसके बाद भी Pakistan को जवाब देना बाकी है। हालांकि दोस्तों, उसके बाद Pakistan जवाब के डर से एक तरीके से थरथरा रहा है और Pakistan को फिलहाल ये समझ में नहीं आ रहा है कि भारत इस बार स्ट्राइक कहां से अंजाम देगा। हालांकि दोस्तों, इस बार स्ट्राइक अंजाम देने का संभावनाएं तो कई तरह से है, मतलब जमीनी हमला, आसमानी हमला, इवन समुद्री हमला भी हो सकता है। पर अगर देखा जाए तो भारत इस तरीके के स्ट्राइक को सेफ और सिक्योर तरीके से अंजाम देने के लिए अपने तैयारी कर चुका है और अनमैन एरियल व्हीकल के द्वारा किस तरीके से Pakistan के अंदर एयर स्ट्राइक को सेफ और सिक्योर तरीके से अंजाम दिया जाए, उसके लिए भी भारत स्वदेशी तरीके से हथियारों को बना चुका है। दोस्तों, मैं यहाँ पे डीआरडीओ की तरफ से बनाया हुआ यूएलपीजीएम का बात कर रहा हूँ, मतलब unmanned aerial vehicle launch precision guided missile, जो कि एक तरीके का ऐसा एयर टू सरफेस हथियार है जो कि स्टेशनरी और मूविंग दोनों टारगेटों को ही निशाना बना सकेगा। और दोस्तों, इंडिया के आवश्यकताओं को देखते हुए टोटल यूएलपीजीएम के चार अलग अलग वेरिएंटों को बनाया जा रहा है। अब दोस्तों, इस तरीके के सिस्टम के डेवलपमेंट भारत के लिए एक बहुत बड़ा सक्सेस है और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इसके डेवलपमेंट ट्रायल संपूर्ण होने के बाद भारत को सिग्निफिकेंट बढ़ोतरी मिलेगा। पिछले साल ये मिसाइलों के ट्रायल को लेकर जानकारी दिया गया था और बताया जा रहा है कि नेक्स्ट सेट के ट्रायल जो है वो साल 2024 में अंजाम दिया जाएगा। दोस्तों, इस तरीके के हथियारों को भारत अपने अलग अलग टाइप के अनमैन एरियल व्हीकलों के द्वारा इस्तेमाल करेगा। हथियार को अगर देखा जाए तो बताया जा रहा है कि इसका वजन पांच किलोग्राम से लेकर साढ़े आठ किलोग्राम तक होगा और इफेक्टिव रेंज 1.5 किलोमीटर से लेकर 2.5 किलोमीटर तक होगा और इसमें गाइडेंस के लिए टू वे डेटा लिंक का इस्तेमाल होगा और सीकर के रूप में हाईली इफेक्टिव आईआईआर मतलब इमेजिंग इंफ्रारेड सीकर का इस्तेमाल किया जाएगा। अब दोस्तों, इस तरीके के मिसाइल का इस्तेमाल भारत अपने लगभग सभी तरीके के अनमैन एरियल व्हीकलों के द्वारा करना चाहता है, जिनमें तापस श्रेणी के ड्रोन से शुरू करके हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के ड्रोन, इवन भारत के द्वारा बनाए जाने वाले आर्चर एनजी ड्रोन में भी इसका इस्तेमाल होगा। दूसरी तरफ शायद जो भारत की तरफ से कुछ ड्रोनों को इम्पोर्ट किया जा रहा है, इवन जो ड्रोन भारत द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है और उसे आर्म्ड ड्रोनों में कन्वर्ट किया जा रहा है, उन ड्रोनों में भी ये भारत की तरफ से डेवलप किया हुआ मिसाइलों का इस्तेमाल होगा। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इन मिसाइलों का डेवलपमेंट असल में डीआरडीओ और अदानी के कोलैबोरेशन के अंतर्गत हो रहा है। और वहीं पे आप लोगों को ये भी पता होगा कि अदानी कंपनी फिलहाल इजरायली हर्मिस श्रेणी के हर्मिस 900 ड्रोनों का भी मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है, जो कि फिलहाल एक सर्वेलेंस ड्रोन तो है, लेकिन इन ड्रोनों को आर्म ड्रोनों में कन्वर्ट करके भी इंडिया को देने का ऑफर इजरायली कंपनी और अदानी की तरफ से किया गया है। मतलब अगर दोस्तों ये ड्रोन आर्म्ड ड्रोन में कन्वर्ट होता है तो शायद इसके भी प्रमुख हथियार भारत की तरफ से बनाए जाने वाले ये unmanned aerial vehicle launch precision guided missile ही हो। और हाल फिलहाल में जो यूक्रेन और रशिया के लड़ाई में ड्रोनों ने बेहतरीन भूमिका निभाया, उसे देखते हुए भारत की तरफ से काफी तेज रफ्तार में इस तरीके के मिसाइलों को बनाने का इरादा रखा जा रहा है, ताकि अर्बन वॉरफेयर से लेके हर तरीके के अनमैन एरियल व्हीकल वॉरफेयर में भारत अपने खुद के द्वारा बनाया हुआ ये स्वदेशी मिसाइलों का इस्तेमाल कर सके। दूसरी तरफ दोस्तों अगर Pakistan के पॉइंट ऑफ व्यू को देखा जाए तो आप लोगों को पता ही होगा कि Pakistan एक ऐसा देश है जो कभी भी अपने प्रवृत्ति से नहीं हट सकता है जब तक Pakistan को संपूर्ण रूप से नक्शे से मिटा ना दिया जाए। हालांकि दोस्तों ये भी होगा, लेकिन इसके लिए थोड़ा समय है और उससे पहले Pakistan की तरफ से अगर भारत के अंदर कोई भी आतंकी गतिविधियों को अंजाम दिया जाता है या फिर बॉर्डर के नजदीक Pakistan के आर्मियों के द्वारा आतंकी कैंपों को बनाया जाता है तो भारत इस तरीके के मिसाइल और स्वदेशी ड्रोनों का इस्तेमाल करके आसानी से एयर स्ट्राइक को अंजाम दे सकेगा। मतलब दोस्तों भारत के और एयरक्राफ्टों को ना Pakistan की सीमा को लागना पड़ेगा और ना ही एयरफोर्स के पायलटों को और किसी भी तरीके के रिस्क उठाना पड़ेगा। और दोस्तों इस तरीके के मिसाइल और अनमैन एरियल व्हीकल भारत के बेड़े में आ जाने के बाद एयर स्ट्राइक के लिए ज्यादा कुछ सोच विचार या प्लान करने का भी आवश्यकता नहीं होगा। मतलब Pakistan की तरफ से कोई हमला किया जाता है तो तुरंत ही एयर स्ट्राइक हो सकेगा। और दोस्तों अगर हमला नहीं भी किया जाता है और हमले का प्लान बनाया जाता है या भारत को लगता है कि बॉर्डर के नजदीक Pakistan हमले के मंसूबे को लेकर कोई जमावड़ा कर रहा है तो आसानी से एयर स्ट्राइक करके इस तरीके के जमावड़े को भी तबाह किया जा सकेगा और Pakistan के जो आतंकी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे भी बनने से पहले तबाह किया जा सकेगा।